Hello guys and welcome back to the testbook super coaching platform. आप सभी का मैं इस यूट्यूब चैनल के ऊपर स्वागत करता हूं। पिछले कई दिनों से एनटीए एक चर्चा का विषय है, क्योंकि नीट एग्जाम के साथ जो हुआ वो हम सब ने कहीं ना कहीं देखा है और हम सब नॉलेज में हैं कि नीट एग्जाम के अंदर कितना बड़ा फ्रॉड हुआ था, कितना बड़ा स्कैम हुआ था। लेकिन फाइनली नीट के अंदर जो स्कैम हुआ है, जिन बच्चों को एक्स्ट्रा मार्क्स मिले थे, जिन बच्चों को एक्स्ट्रा रैंक मिल गई थी जो शायद वो डिजर्व नहीं करते थे, फाइनली उनका सोल्यूशन निकाल दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने बीच में इंटरफेयर किया और वापस से उन बच्चों का एग्जाम हुआ है, वापस से उन बच्चों का रीनीट एग्जाम हुआ है और जितना भी वो डिजर्व करते थे उनके हिसाब से उनकी रैंक आ चुकी है। लेकिन एनटीए एक ऐसी एजेंसी है जो बेसिकली सिर्फ नीट एग्जाम नहीं, बाकी एग्जाम्स भी कंडक्ट कराता है। जैसे कि आपके पास यूजीसी नेट एग्जाम है, CSIR NET exam है, इन दोनों एग्जाम्स को भी एनटीए ही कंडक्ट कराता है। और जब आपका यूजीसी का एग्जाम हुआ, यूजीसी के एग्जाम होने के एक दिन बाद उस एग्जाम को भी कैंसिल कर दिया गया है ना, और नई डेट भी आपके पास कहां पर आई है, अगस्त के अंदर आई है, यानी कि वो एग्जाम भी आपके पास दोबारा होगा। तो वो एग्जाम दोबारा क्यों हो रहा है? Because UGC NET exam के अंदर भी कहीं ना कहीं धांधली हुई है, कहीं ना कहीं कुछ ऐसी एक्टिविटीज हुई है जो नहीं होनी चाहिए थी, राइट। तो फाइनली उस एग्जाम को कैंसिल कर दिया गया है। और उसके बाद आपके पास बारी आती है CSIR NET exam की। तो ये एग्जाम बेसिकली चार सब्जेक्ट्स के अंदर होता है। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई को लाइफ साइंस का आपके पास एग्जाम हुआ था और ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई को जो आपका एग्जाम हुआ है उस एग्जाम से रिलेटेड ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई को एसटीएफ ने तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। भैया क्या किया था उन तीन लोगों ने, जब उसकी बात कर लेते हैं। पच्चीस जुलाई को आप लोगों का लाइफ साइंस का एग्जाम हुआ और उस लाइफ साइंस के एग्जाम के अंदर कुछ चीटिंग के केस पकड़े गए। आप यहां पर मेरे सामने देख सकते हो कि ये आपके पास यहां पर टाइम्स नाउ का एक आर्टिकल है जिसमें लिखा हुआ है AnyDesk remote access solver outside exam centre. Centre के बाहर आपके पास कोई बैठा है जो एनी डेस्क रिमोट के थ्रू अंदर बैठे बच्चों को आंसर्स बता रहा है। और इससे ज्यादा आप लोग एग्जाम के अंदर क्या ले सकते हो भाई, जो एग्जाम देने के लिए बैठा है उसको बाहर से कोई बच्चा या फिर बाहर से कोई भी इंसान उसको आंसर्स बता रहा है। एसटीएफ ने बीच में इंटरफेयर किया, छापा मारा और वहां से उन लोगों ने तीन लोग गिरफ्तार किया है। और ये सारी चीजें आज आप यहां पर देख सकते हो, न्यूज ने इस पूरी चीजों को कवर किया है। सिर्फ टाइम्स नाउ ने ही नहीं, हिंदुस्तान टाइम्स जो कि सबसे बड़ा न्यूज़पेपर है, वहां पर भी एक आर्टिकल आया है कि Lucknow cheating through remote access device exposed by the UP STF. तो एसटीएफ ने बेसिकली एक पर्टिकुलर सेंटर के ऊपर जाकर छापा मारा और वहां पर कुछ ना कुछ गड़बड़ी मिली। लेकिन क्या एसटीएफ सारे के सारे सेंटर के ऊपर पहुंच पाया है? एक सवाल यह भी है। क्या सभी एग्जाम, सभी एग्जाम सेंटर के ऊपर एग्जाम ठीक तरीके से हुए हैं? एक सवाल ये भी है। और जब एक सेंटर सेफ नहीं है तो इसकी क्या गारंटी है कि बाकी सब सेंटर सेफ रहे होंगे, है ना। और अगर लाइफ साइंस के पेपर के अंदर ये धांधली हुई है तो इसकी क्या गारंटी है कि आपके पास मैथमेटिकल साइंस, फिजिकल साइंस या फिर केमिकल साइंस के अंदर ऐसा नहीं हुआ होगा, है ना। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई की ये खबर है, छब्बीस जुलाई को अरेस्ट हुआ है, लेकिन फिर भी हम लोगों ने कोई भी वीडियो उस दिन आपके सामने रिलीज नहीं किया बिकॉज हम नहीं चाहते थे कि आपके बीच में एग्जाम से एक दिन पहले कोई पैनिक क्रिएट हो। लेकिन ये जो मामला है इतना छोटा नहीं है कि हम इसे इग्नोर कर सकते हैं, हमें इसके ऊपर ध्यान देना होगा। भाई नीट एग्जाम को जो है वो चौबीस लाख बच्चे देते हैं। चौबीस लाख बच्चों ने, टीचर्स ने मिलकर जब प्रोटेस्ट किया तब जाकर सुप्रीम कोर्ट ने इंटरफेयर किया और तब जाकर उनको जो है एक जस्टिस मिला है। लेकिन what about CSIR NET, what about UGC NET?
अब CSIR NET के अंदर टोटल जो एप्लीकेंट्स होते हैं, अगर हम सबको जोड़ दें अलग सब्जेक्ट के, तो कहीं ना कहीं अराउंड थ्री टू फोर लैक्स आप लोगों के पास यहाँ पर एप्लीकेंट्स हैं। तो 24 लाख से नंबर काफ़ी ज़्यादा छोटा है, राइट। तो हम यहाँ पर स्टूडेंट्स कम है, लेकिन ऐसा तो नहीं है ना कि हमारे एग्जाम की वैल्यू कम हो जाएगी इससे। हम स्टूडेंट्स कम है लेकिन हम भी आवाज़ उठाएंगे। अगर कहीं पर भी चीटिंग हुई है तो हमें इस बात की भी गारंटी देनी चाहिए NTA को कि बाकी सभी सेंटर पे कुछ भी नहीं हुआ है। अब तक कोई भी न्यूज़ या फिर कोई भी स्टेटमेंट NTA के थ्रू नहीं आया है कि किसी भी सेंटर के अंदर धांधली नहीं हुई है, राइट। अगर एक सेंटर सेफ नहीं है तो इस बात की क्या गारंटी है कि आपके पास बाकी सब सेंटर सेफ रहे होंगे। यूपी एक स्टेट है, उसके अंदर सिर्फ एक सेंटर है। ऐसी टोटल आपके पास यहाँ पर 28 स्टेट के अंदर एग्जाम्स होता है भाई, है ना। कितने सारे सेंटर्स आपके पास होते हैं। आप वो सभी एस्पिरेंट्स हो जो इन सभी एग्जाम सेंटर के अंदर बैठे थे। जितना अच्छे से उस एग्जाम सेंटर में क्या हुआ आप जानते हो, शायद कोई और नहीं जानता होगा। तो आज आप लोगों को भी आवाज उठानी पड़ेगी। अगर आपको लगता है कि जिस एग्जाम हॉल के अंदर, जिस एग्जाम सेंटर के अंदर आप लोग एग्जाम दे रहे थे, अगर आपने वहां पर कोई भी सस्पिशियस एक्टिविटीज नोटिस करी है तो आप लोगों को वो चीज़ हम तक पहुंचानी पड़ेगी ताकि हम इस चीज़ के ऊपर आवाज़ उठा सकें और हर एक स्टूडेंट को यहाँ पर इंसाफ दे सकें, है ना। ये एग्जाम कोई एक दिन का एग्जाम नहीं होता है भाई, है ना। बहुत मेहनत लगी होती है इसके पीछे। इलेवंथ बच्चा पढ़ता है, ट्वेल्थ बच्चा पढ़ता है, बीएससी करता है, एमएससी करता है, है ना। 3 साल की बीएससी हो गई, 2 साल की एमएससी हो गई, इलेवंथ ट्वेल्थ हो गई, 7 साल की आपकी ये मेहनत है। और 7 साल की मेहनत को अगर आप चीटिंग के थ्रू अगर कोई अनडिजर्विंग स्टूडेंट आपकी सीट ले जाए तो कितना बुरा आप लोगों को लगेगा, है ना। तो आप लोगों को आवाज़ उठानी पड़ेगी अगर आपको लगता है कि कोई भी सस्पिशियस एक्टिविटीज़ आपके एग्जाम सेंटर के अंदर हुई है, छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी। आपको लगता है कि आपके एग्जाम सेंटर के अंदर कोई एक ऐसा पर्सन आ गया था जिसको वहां पर नहीं होना चाहिए था, आपके कंप्यूटर सिस्टम के अंदर कोई गड़बड़ थी, या फिर हो सकता है कि आपके साथ जो बैठा हुआ था या फिर उस कमरे में जो बैठा हुआ था उनमें से कोई एक ऐसा स्टूडेंट है जो ये सब चीज़ें कर रहा था। वहां पर एग्जाम हॉल के अंदर आपके पास इतना टाइम नहीं होता कि आप उनको इंटरफेयर कर सको, लेकिन अब एग्जाम हो चुका है। अगर ऐसा कुछ भी हुआ है तो आपको नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है ताकि हम लोग उसकी जांच करवा सकें। हर एक सेंटर के अंदर सीसीटीवी कैमराज होते हैं। अगर आपको लगता है कि कहीं पर भी कुछ भी हुआ है तो आपको बस वो खबर हम तक पहुंचानी है, उसके बाद काम हमारा है, हम उसको आगे तक लेकर जाने वाले हैं, राइट। तो बस यही चीज़ मुझे आप लोगों को बतानी थी। अगर कुछ भी सस्पिशियस आपको CSIR NET chemical science के एग्जाम में लगा है तो आप लोग बस उस खबर को टेक्स्ट बुक तक पहुंचाइए। आपकी बात को, आपकी प्रॉब्लम्स को टेक्स्ट बुक समझेगा और टेक्स्ट बुक हर डिजर्विंग स्टूडेंट को वो रैंक देगा, वो उस, वो उसको ओहदा देगा जो उसको मिलना चाहिए, है ना। तो हम लोग तो तैयार हैं। अगर इस बार NTA ने CSIR NET में कुछ गलती करी है, because life science के अंदर गलती हुई है, तो अगर ये गलती CSIR NET के अंदर भी हुई है, केमिकल साइंस के अंदर भी हुई है, तो हमें उसके ऊपर आवाज़ उठानी पड़ेगी। तो आज आप सभी एस्पिरेंट्स को हम सबके साथ मिलकर हमारी हेल्प करनी है। अगर ऑल ओवर इंडिया में आपका सेंटर कहीं पर भी हो, कुछ भी गड़बड़ है, तो आपको नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर वहां बताना है। हमारी टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेगी और सारे के सारे डिटेल्स आपको लेकर हम लोग ऊपर जाएंगे, हाई कोर्ट तक जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट में जाने की जरूरत पड़ी तो हम लोग वहां तक भी जाएंगे।
राइट। तो बस इतनी ही निवेदन थी कि अगर आपके पास कुछ हुआ है तो आप लोग उसके बारे में हमें नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर बताएंगे, right. So this is it for today's video. ये वीडियो बड़ा छोटा है लेकिन ये मुद्दा छोटा नहीं है और इस मुद्दे को छोटा हम होने भी नहीं देंगे। आप लोगों का साथ हमें चाहिए, हम आपका साथ मांग रहे हैं आपके लिए, क्योंकि testbook supercoaching हमेशा स्टूडेंट्स के लिए खड़ा रहता है। पहले भी खड़ा था, आज भी खड़ा है और आगे भी आप लोगों के लिए खड़ा रहेगा। आप लोगों से मिलूंगा मैं नई अपडेट के साथ, जैसे कोई नई अपडेट आती है आपके साथ मैं शेयर करूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो ताकि किसी भी मेजर अपडेट को आप लोग मिस ना कर सको। यह आपके करियर का सवाल है, है ना, बिकॉज अब ये जो एग्जाम आप देते हो अपने करियर के लिए देते हो, तो अपने करियर के लिए अगर आपको आवाज़ उठानी पड़ी तो आपको उठानी चाहिए, राइट। तो इस वीडियो को यहीं पर ही मैं एंड करूंगा। उम्मीद करता हूं कि आप सबका एग्जाम बढ़िया हुआ होगा। All the best for your results. लेकिन अगर कुछ हुआ है तो मैं फिर से बोल रहा हूं, आवाज़ आपको उठानी पड़ेगी। Thank you so much for watching this video.